हेलो फ्रेंड्स, तो जैसा कि आप देख ही रहे हैं वीडियो में, नेशनल बोर्ड ऑफ एग्ज़ामिनेशन यानी कि NBE की जो वैकेंसी निकली हुई हैं उसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं कि कितनी वैकेंसी हैं, किस किस पोस्ट पर कौन कौन से पद खाली है मतलब, और क्या एलिजिबिलिटी है, सारी चीज़ें हम देख सकते हैं। डेट ऑफ एप्लीकेशन फॉर्म क्या है, तो चलिए देख ही सकते हैं। नेशनल बोर्ड ऑफ एग्ज़ामिनेशन इसकी फुल फॉर्म होती है। इसका ये आ, ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है। तो डेट ऑफ एलिजिबिलिटी है इकतीस सात दो हज़ार बीस। ओपनिंग डेट फॉर एप्लीकेशन है ग्यारह सात दो हज़ार बीस, यानी ग्यारह तारीख, यानी कि आज से ही, आज ही मैंने ये वीडियो बनाया है तो ये आज से ही शुरू हुई हैं, ठीक है। Closing date submission application form इकतीस, यानी कि काफ़ी समय है अभी तक आपके पास, एक तरह से ट्वेंटी डेज़ हैं, तब तक आप आराम से सबमिट कर सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म। उसके बाद देखते हैं हम इसके फ्रेंड्स जो पोस्ट हैं वो कौन कौन सी हैं। तो फर्स्ट पोस्ट है हमारी senior assistant की, सेकंड पोस्ट है जूनियर असिस्टेंट की, थर्ड है जूनियर अकाउंटेंट, फोर्थ है STENOGRAPHER, यानी चार पोस्ट हैं, ठीक है। सबकी फिर लास्ट में फ्रेंड्स एलिजिबिलिटी कंडीशंस है, जैसा कि हम यहाँ देख सकते हैं सत्ताईस ईयर से कम होनी चाहिए जूनियर असिस्टेंट के लिए, ठीक है फ्रेंड्स। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एसेंशियल मतलब आवश्यक होना चाहिए, degree from recognised university of board, यानी किसी भी बोर्ड से एक डिग्री होनी चाहिए आपकी। और क्वालिफाई एग्जामिनेशन से as be prescribe by NBE। Same year friends चारों में है, आप देख ही सकते हैं, सत्ताईस ईयर से नीचे होनी चाहिए सब में। Junior assistant के लिए भी एक आपके पास रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से या सेंट्रल बोर्ड से हाँ, पास होना चाहिए आपको। और जूनियर अकाउंटेंट के लिए फ्रेंड्स बैचलर डिग्री होनी चाहिए। और STENOGRAPHER के लिए भी फ्रेंड्स एक स्टेनोग्राफी इंग्लिश शॉर्ट हैंड का वो डिप्लोमा होना चाहिए, अस्सी वर्ड प्रति मिनट के हिसाब से, तीस वर्ड प्रति मिनट जिसमें टाइपिंग होनी चाहिए। English specially English short hand का है ये। और two years experience as steno in government PSU automo autonomous body of eligibility of work processing and computer.
आप अगर देखें इसमें senior assistant के लिए <clears throat> रिजर्वेशन सीट हैं एससी की दो और एसटी की एक, ओबीसी की चार। आप सारी चीज़ें देख लेना, अगर हम ज़्यादा डिटेल में पढ़ते जाएंगे तो वीडियो लंबा होता जाएगा। हम नोटिफिकेशन खिसकाते जा रहे हैं, आप देखते जाना। ठीक है फ्रेंड्स, ये रिजर्वेशन सीट हैं, आप देख लेना, नोट चाहो तो नोट कर लेना। उसके बाद फिर हम फ्रेंड्स, ये कुछ खास नहीं है इन्फॉर्मेशन, हम आते हैं सीधा सिलेबस पर। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये है हमारा सिलेबस, आप जैसा कि देख सकते हैं। अच्छा, इसमें फ्रेंड्स एग्ज़ाम डेट भी एक तरह से दी गई है, कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा और इकतीस आठ को होगा फ्रेंड्स, इकतीस आठ के पहले भी हो सकता है। बेसिकली इकतीस आठ इसमें डेट दी हुई है, तो आप देख लेना। उसके फ्रेंड्स ये junior assistant and junior C junior accountant जो ग्रेजुएट लेवल पर एग्ज़ाम है उनका सिलेबस दिया है। हाँ, marks per item, number of item दो सौ नंबर का होगा। हाँ, टोटल चार सेक्शन होंगे इसमें, इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का, अवेयरनेस का यानी जीके का, मैथ्स का, क्वांटिटेटिव और इंग्लिश कंप्रहेंशन का। और Junior assistant and stenographer का भी सेम ही है, दो सौ नंबर का, चार पोर्शन है इसमें, एक सौ अस्सी मिनट टाइम भी ड्यूरेशन उतना ही है फिक्स। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे सिलेबस और वो। और अगर आप चाहो तो ये नीचे हिंदी में भी दिया गया है, सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, काफ़ी लंबा वीडियो हमने हो जाएगा अगर हम बनाएं तो। ये है, आप आराम से देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये चार पोस्ट हैं, सारी एलिजिबिलिटी भी है। और उसके बाद ये रिजर्वेशन सीट जो हिंदी में हम अभी बात कर रहे थे, किसमें कितनी आरक्षित सीटें हैं। और आगे हम देखेंगे इसमें सिलेबस, तो ये फ्रेंड्स हिंदी में सिलेबस दिया हुआ है, सारी चीज़ें हैं। तो आप अगर फ्रेंड्स एलिजिबल हैं इसके तो जल्दी से आप इसमें अप्लाई कर दें। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और अगर अच्छा लगा हो, जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दें। Thank you for watching.